बरिष्ट पत्रकार बर्खा दतने मंगलवार को उनके चैनल की महिला कर्मियों के लिए अपशब्द कहे जाने को लेकर पुर्केंद्री मंत्री और कॉंग्रेश नीता कपिल सिबल की पत्नी प्रोमीला सिबल के खिलाफ राश्री महिला आयोग में शिकायत दर्ज कराई है दतने शोमबार को ट्वीट करके शिबल और उनकी पत्नी पर आरोप लगाया कि नोएडा से संचालित एष्टियन तिरंगा टीवी में 200 से अधिक कर्मचारियों की उपकरंजब्द कर लिए गए और उन पर 6 महिने सिवेत नहीं मिलने के साथ ही नौकरी से निकाले जाने का खत्रा मन रा रहा है उन्होंने आरोप लगाया कि शिबल और उनकी पत्नी महिला कर्मियों के खिलाफ आप सब्दों का इस्तिमाल करते थे इस संबंध में सिबल की और से ततकाल कोई प्रतिक्रिया नहीं आई बर्खादत ने एक अन्य ट्विट में लिखा यह राष्ट्रे महिला आयोग के लिए बिलकुल उचित मामला है और हम अपने पक्ष में दस्तखत किये हुए हलफना में जमा करेंगे आयोग के अध्यक्ष रेखा सर्मा ने कहा कि उन्होंने प्रोमीला सिबल के खिलाफ दत की सिकायत का संग्यान लिया है आरोप है कि उन्होंने बर्खादत समेत महला कर्मियों के लिए अब सब्द कहे उन्होंने कहा मैं सिकायत को देखूंगी और जरुरत पड़ी तो मामले में दत और प्रोमिलाशी बल दोनों को तलब करूंगी